Hello friends, welcome to my channel Mika's Talk The talk about the children and the parents So, आज मैं आपको बता रही हूँ हूँ इस वीजियो में क्या क्या बोलने जारी हैं आज की इस वीजियो में हैं आपका सेगंड स्टर्मिस्टर इसका मतलब आपका 4 months to 6 months तक का पूरा तीनो महिनी की बच्चा कैसे ग्रोफ हो रही हूँ आपके अंदर में वही में बताने जारी हूँ और weekly wise भी बताने जारी हूँ Already मैं फर्स्टर्मिस्टर के लिए वीडियो बना चुकी हूँ इसमें पूरा डीटेल्स है अगर नहीं देखे हैं तो आप डिस्क्रिप्शन लिंक में जाए वहाँ पर लिंक दिया है आप देख सकते हैं और अगर आप इस चैनल में नहीं है तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए तो आए शुरू करते हैं आज का वीडियो फ्रेंस एक्षिली बच्छा जो होता है वह बहुती नाजुक और बहुती प्यारा होता है और ऐसा है यह गोल्डन यह तो डायमन एजिफ करना जैसा है व तर्वेट सब्सक्राइब करना भी तरफान लायमन भीडर करता है और थोडरा थोडरा मॉवमैन भी करता खना चाहिए तो फेंस आये देखते हैं वीकली वाइस क्या होता है तो वीकली वाइस आता है आपका प्रौकंविब इस इसमें उसका कीदैंविक काम करना शुरू कर कीडनी का काम तो क्या है आप प्ता ही है यूरीन को जो करता है तो वो काम करना शुरू कर देता है और ब्रेन इंपल्स इस्टार्ट होना शुरू हो जाता है और अगर आप sonography में आपका दॉक्टर ने एड्वाइस किया है format में और आप sonography करने के लिए गए अगर आप आपका बच्चा थामसा कर रहा है अगर आप लगई हो शायद अल्टासौर में आपको बिग भी जाए तो फ्रेंस नेक्स आता है पिचिन विक्स में क्या होता है देखिए आई लिस भी बंध होता है अभी तक खुले नहीं है पर थोड़ा थोड़ा करके डेवलप्ट होना स् पर फ्रेंस उसका आप बंध है जो ायट का जो सेंस में जो ईच निagit कर दो पूंपने में होता है अगर आप सब्सक्क्राप और देंग तो इस जगह से दूसरे जगह लाइट से बिंप सुदिता है वहां से फर्फ यह जाता है कि वहन होता है जो आर फोकस उसके उपर so next friends , अभी एक बात है अपका बच्चा जो है जो APPLE की जैसा है एक दम इतना साइज का है आपब जैसा साइज है वही अपका बच्चा है तो सूच्छी APPLE सो क्षूट और आपेश बेऊंच जो क्यूट बच्छी सों क्यूट तो next आता है 16 waks 16 weeks में friends उसका बाल जो है वो ग्रोह होना शुरू कर देता है पर actually वो visible नहीं हो ग्रोह होना स्टार्ट हो गया है और वो किक भी मारना शुरू कर देता है बहुत से लोगों को बहुत जल्दी उसका फील भी हो जाता है शायद आप में से बहुत सारे लोगों को यह फील भी बहुत से लोगों को तो फील हो जाता है अगर आपको फील हो गया तो बैस अफल लाग वाजिलेशन एंज्वाए कीक सो फ्रेंस नेक्स्ट आता है 17 में उसमें क्रेटियों जो जॉइंस हाथ का जॉइंस स्केलिटन सब वो मुव करना स्टार्ट कर देता है कि वो इधर से उ देर है कि वाहर अने के लिए वह इंक्रीज हो रहा है 5-1, mean इह पहला फोर मन तक पूरा खटम हो गया need नेंज़ आये इंङए हम लोग फिफ्ट मन में क्या होता है फिर बच्छा खोद्प किया है बोहते लोग को अभी ज़ाधर स्विध करना स्टाथ हो जाएंगे भुछ से me जाता ही है, स्टार्टिक में हो यह जाते हैं। आपको बहुत शाहिए एक्सपरियंस किये होंगे, बहुत नहीं करते हैं।। सलसrest, मैं तो बहुत एक्सपरियंस कें। तिल शवंड मन्त मेरा वामी नहीं फॉता कि CO B खाये तभी अब हिं आप अच्छा काम का बच्चा folks बाल uh बड जाता है रहता है जाता है यह लिःस टम प्रिपियर हो जाता है तो इसमें कोई बात नहीं जर्नम के बात अब कभी देख सकते हैं कभी दीरे दीरे चले भी जाते हैं इस नॉट वे बीग डिल क्योंकि यह बच्ची के प्रोटेक्शन के लिए हैं इसमें हैं रहा हैं फ्रेंग फ्रेंग छेर्स स्कार्ण सर्फ उर्णविक स्कार्ण करना हैं इसे प्रणाव करना को शुक्सी हैं जो लाइत गिरने में रियक्ट करता है उसके बाद पार श्मील थाच वो सब धीरे धीरे डेवलप्त हो रहे है इसमें और उसका जो पतला पतला स्कीन के स्किन भी देरे मिचीर होना चार्ट फिर भी अभी भी दिखाई देता है और यह धीरे दीरे जाना स्टार्ट हो रहा है कि वह बात कर रहें वह अंदर से परिकर सकते हैं जब भार आएंगे वह सेंगे वह जाहिए उसको प्रामिलर हो सके तो इसलिए mothers and fathers you should talk to your baby कि आप लोग बात करते हैं आपका बेबी के साथ जरूर बात कीजिए जब भी आप अकेले हो mom आप गाना गाई है क्योंकि आपके बच्चे को आपका voice सुनना बहुत अच्छा लगता है साथ में पापा का भी तो दीन में दो तीन बार तो आप बात ही कर लिए क्योंकि आफटर बड़ शुद भी जब आपका voice सुनेंगे तो अंदर में बैटके जब रेस्ट करता है तो mama का voice सुनना गाना सुनना बहुत अच्छा लगता है और रिलेक्स लिए आप बुक्स रीड कर सकते गाना गा सकते उसके लिए बहुत अच्छा है और मेरा भी तो ऐसा होता था कि पापा आने से तो उसका कीक बढ़ जाता था जब भी उसका voice सुनते तब उसका कीक बढ़ जाता है कि आप लोगों में किसी का ऐसा हुआ है अगर हुआ है तो comment box में मुझे बताई किन-किन लोगों को ऐसा हुआ है मुझे तो बहुत होता था जब भी मेरा husband entry होते थे तब भी कीक जादा होते थे उसका voice सुनने से तो कीक जादा होते है शायद वो पापा को प्यार करता है जादा अंदर से ही इसलिए ऐसा है अगर आप लोगों को भी ऐसा feel हुआ है तो आप मुझे comment box में comment कीजिए अगर अभ अभी का swelling system स्टार्ट हो जाता है, digestive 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 system स्टार्ट हो जाता हो जाता के लिए बनाना के लिए टोन है यह जो खागे謝謝 देखिए उसे हैं प्रेंटल den sound बनाना से यादा आया बनाना भी खाना जरूरी है दीमें ने सबस्और आप खाके लेखिए आप लोस ब 몰라 बोट के लिए अच्छा है तो लेना जरूरी है और डॉक्टर से भी कंसलों के खाना और न्यूट्रिशन क्या लेना है आपको यह रेगुलर ले लिजिए एंड सीक्यूर रही है सेफ रही है स्लोली वर्ट कीजिए तो फ्रेंच आता है 21 वीक्स में बेबी फुली किक करता है आपको तो फिल हो जाएंगे 21 वीक्स में विशाइद अल्मोस्ट अट फाइव मांस आपको बहुत परिशान करना स्टार्ट कर देगा और बच्चा दिखने में गाजर जैसा हो गया है अभी केली से होके गाजर में आ जाएंगे एक हफते में और 22 वीक्स में बच्चा पू आपको दिखाएंगे तो बहुत अच्छे से आप देख सकते हैं तो फ्रेंट्स यह हो गया आपका फिट मंद और फिट मंद में आपका बच्चा हो जाते है तैन इंच का एंड वान अन हाफ टू वान पांड का तो फ्रेंट्स अभी आएंगे नेक्स नौर ओनली इस मंद जो है सगेंड टरमीस्टर का लास्ट मंद में क्या क्या होता है हम देख देख देंगे उसका फिंगर तोस अच्छे से वैल डबलप हो जाता है आपका बच्चा 12 इंच का हो जाता है उसका स्कीन जो है रेड इश कलर का चेंज होने लगता है पर फिर भी थोड़ा ट्रांस जो जो जब भी आपका बच्चा अगर 23rd के बाद अगर जनम ले लेता है प्रिमेटियर हो जाता है कोई बात नहीं पर इंटेंसिव केयर से अपका बच्चा सर्वाइब कर सकता है सब्सक्राइब कर देखते हैं तो इंटेंसिव केयर तो जरूर चाहिए अगर बाइरिक्स हो गया तो मन में कोई खराबी मत लेजिए टेक स्टॉंग फीलिंग फोफुली बेबी विल बी गुद आये देखते हैं विकली वाइस क्या होते हैं विकली वाइस जो है आपका बच् सब्सक्राइब कर देखते हैं विकली प्तराबी सीजन फंक देखेते हैं में ब्यूशन अचाहिए दर्टी समीं जो वो बहार आके बहार का हवा को अच्छे से ब्रीद इन और ब्रीद आउट कर सकता है तो उसके लिए वो ये मैचुरिटी अंदर में ही शुरू हो जाता है और फ्रेंट्स 27 अजो नौट अउनली लास्ट वीक ऑफ थार्ड टर्मिस्टर और अलसो आज सिक्स माल इसमें बेबी जो है regular wake up and sleep में एक schedule में आजाता है बेबी बेबी wake up भी करता है और sleep down भी करता है और regular activity भी करता है और फ्रेंट्स एक बात बताने जाहिए हूँ कि आप लोग ना regular observe कीजिए आपका बच्चा कब और कौन से समय में ज्यादा activity करता है हो सके तो movement भी count कीजिए कि ये बहुत ज़रूरी होता है कभी-कभी movement low हो जाने से you can inform to your doctor so be patient, be quiet, be calm, faith in God and cross the time and enjoy the time also तो friends next जो है third term mister मैं next video में बनाऊंगी और जो first term mister है अगर बहुत सारे लोग नहीं देखे होंगे मेरे description box में link है आप लोग देख लीए है आपको ये video कैसा लगा और second term mister में आप क्या क्या फिल के आप comment कर सकते है कौन कब क्या kick करता है कौन से sound में आपको बेभी ज़्यादा रियक करता है क्या kick ज़्यादा करके आपको रात में डिस्टप करता है कि नहीं आप जरूर कॉमेंट कीजिए मुझे तो रात में बहुत किक किया था आपको कैसा करता है आप बोल दीजिए nutrition में ज्यादा ख्याल रखिये अभी आपको थोड़ा डिस्टप होगा पी ज्यादा हो दिरे दिरे करके increase ज्यादा हो जाएंगे और पेर में भी थोड़ा धिरे धिरे पेन होना भी स्टार्थ हो जाएंगे बैक में भी टेक रिलेक्स दू लाइट एक्सरसाइज कंसल तू डॉक्टर रेगूलर सो पर तोड़े बाबाई सी यू नेक्स वीडियो